हम लोगों में से अधिकांश लोग ये नहीं जानते होंगे कि वो जिन डॉक्टर से इलाज कर रहे हैं, उन्होंने क्या-क्या पढ़ाई की है, कहां से पढ़ाई की है और कितना अनुभव है मगर आने वाले दिनों में ये जानना मुंकिन होगा अला कि ऐसा नहीं है कि जो हमारे हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ पर बिना अनुभव देखे, बिना क्वालिफिकेशन देखे डॉक्टर्स को रख लेते हैं, ऐसा नहीं है अनुभव मेडिकल कमिशन याने के एनमसी के तहट एक रजिस्टर तयार कर रही है, जहां पर डॉक्टर्स की पूरी जानकारी होगी और यही नहीं नए नियमों के मताबिक अब सभी डॉक्टर्स को प्रैक्टिस करने के लिए नैशनल एग्जिट टेस्ट यानि के नेक्स्ट को कौलिफाई करना भी अनिवायत होगा सरकार का उद्देश और फर्जी डॉक्टर्स पर लगाम कसना है और साथी इलाज की कौलिटी को सुधारना भी है आज हम NMC के नए नियमों को विस्तार से समझेंगे उन पर चर्चा करेंगे बहुत ही खास मेहमानों का पैनल आज हमारे साथ है लेकिन सबसे पहले आप देखिए ये रिपोर्ट कोई मरीज अगर अपनी किसी गंभीर बीमारी का इलाज किसी डॉक्टर से करा रहा है तो जरूरी नहीं कि वो डॉक्टर के बारे में सब कुछ जानता हो मसलन उसने कहां से पढ़ाई की, क्या क्या पढ़ाई की, उसकी विशेशग्यता क्या है या उसे कितरा आनुभाव है लेकिन National Medical Commission यानि के NMC के नए नियमों के तहट मरीज अपने डॉक्टर की पूरी कुंडली जान सकेगा इससे मरीज को अपना इलाज कराने में काफी मदद पिलेगी, क्योंकि National Medical Commission एक Common National Medical Register तयार करेगा, जिसमें डॉक्टर्स की पूरी डीटेल दर्ज होगी वहीं अब डॉक्टर्स को National Exit Test यानि के Next पास करना अनिवार ने होगा ये नियम केवल भारत में पढ़ाई करने वाले मेडिकल चात्रों पर ही लागू नहीं होगा, बलकि विदेश से मेडिकल की पढ़ाई पूरी कर देश में प्रैक्टिस करने वाले डॉक्टर्स को भी इस नियम काइदे के दौर से गुजरना होगा कोई भी नैशनल मेडिकल रेजिस्टर में दर्च डॉक्टर्स की पूरी डीटेल नैशनल मेडिकल कमिशन की वेब साइट पर देख सकता है इसमें डॉक्टर का नाम, तारीख के साथ साथ रेजिस्टेशन नंबर, पिता का नाम, काम करने की जगा, जिसमें राज, शहर, संस्थान जैसी डीटेल शामिल होगी इसके लाबा, नैशनल मेडिकल रेजिस्टर में डॉक्टर की अतरिक्ति योग्यता, उसकी मेडिकल पढ़ाई से संबंधित विवरन, जैसी जरूरी जानकारियां भी मौझूद होगी National Medical Register में पंजिकरिट डॉक्टर को देश में प्रैक्टिस करने का लाइसेंस किवल 5 साल के लिए वैद होगा ऐसे में डॉक्टर को हर 5 साल बाद State Medical Council में अपना लाइसेंस रिन्यू कराना होगा National Medical Commission ने साथी में कहा है कि अगर कोई राज्य किसी डॉक्टर को किनी कारणों से लाइसेंस जारी करने या लाइसेंस के नवीनी करन से इंकार करता है तो ऐसी स्थिती में राज्य के निर्णे के खलाब डॉक्टर्स 30 दिनों के भीतर Ethics and Medical Registration Board यानी EMRB में अपील दायर कर सकते हैं अगर किसी डॉक्टर की अपील EMRB ने खारिच कर दी तो डॉक्टर 60 दिनों के भीतर NMC में दूसरी अपील दायर कर सकता है इस बाबत NMC के फैसले को अंतिम माना जाएगा भारत भले ही अब National Exit Test यानी Next की विवस्था अब लागू करने जा रहा है लेकिन अमेरिका, चीन, इंग्लेंड और थाइलेंड जैसे देशों में पहले से Medical Graduates के लिए Licensing Exam की विवस्था है जिसे पास करने के बाद ही प्रैक्टिस की मन्जूरी मिलती है फिलाल तो National Medical Commission के नई नियम से फर्जी डॉक्टर्स पर लगाम कस पाएगी और काबिल डॉक्टर्स का डेटाबेस तयार होने से देश की स्वास्त सेवाओं को दुरुस्थ करने में मदद मिलेगी इसके अलाबा मरीजों को अपने डॉक्टर के बारे में जानकारियां मिलेंगी सो अलग ग्योरो रिपोर्ट जी मीडिया